नमस्कार, आज हम सीखेंगे इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम, ये एक ऐसा सिस्टम है जिससे हम किसी भी नंबर को पढ़ वा लिख सकते हैं, तो आएए शुरुआत करते हैं इस सिस्टम की, सबसे पहले हमारे पास आता है वन्स प्लेस, फिर पैंस प्लेस, फिर बारी आती है हंड्रड प्लेस की, उसके बाद आता है थाउजेंट, फिर आता है टेन थाउजेंट, फिर आता है लैक्स, जिसको हम हिंदी में लाख बोलते हैं, फिर आता है टेन लैक्स, फिर आता है करोर्स, और फिर उसके बाद आता है टेन थाउजेंट, करोर्ज, अधिकतर बच्चे ये भूल जाते हैं कि कौमास कहा पर लगाने हैं, तो बच्चों मैं आपको बता दूं, ये पहले तीन एक ग्रुप में है, इस ग्रुप का नाम है One's Period, ये दोनो एक ग्रुप में आते हैं इसको बोलते हैं thousand period इसको बोलते हैं lakhs period और इसको बोलते हैं periods of crores तो आईए किसी भी number को अगर लिखना या पढ़ना है तो उसे कैसे करना है माल लीजिए मेरे पास ये number है तो आईए इस number को हम कैसे पढ़े या लिखेंगे तो मैं आपको एक rule बता दूँ जब भी किसी number को Indian place value system में भरना है तो right side से भरना है पर जब उसको पढ़ना है तो left side use करनी है पताती हूँ कैसे तो पहले आ गया once tens hundred ये एक पीरिड था तो मैंने डाल दिया comma फिर आया thousand ये capital T for ten dot ten thousand एक पीरिड और खतम comma lakhs फिर आया ten lakhs ये period lakhs का खतम हो चुका है comma करोड और ten करोड देखें मैंने right side से शिरू किया था मैं फिर से बता दूँ आपने जब number को भरना है तो comma ज़रूर डालने है एक बात आप ये भी याद कर सकते हो कि पहले तीन अंक भरने है फिर दो फिर दो और फिर दो आईए भरना शिडू करते हैं यहाँ पे three zero one फिर आया comma ये two zero फिर comma seven three three comma one four आईए अब इसको लिखना कैसे है आप देख रहे हो करोड वाले में कितना नंबर आ रहा है forty one तो मैं यहाँ पर लिखूंगी forty one करोड लैक्स वाले में कितना नंबर आ रहा है thirty seven फिर मैं लिखूंगी thirty seven flags अब thousand वाले में zero two आ रहा है zero two को हम only two भी बोलते हैं यहाँ अकेला two भी बोलते हैं तो आ गया two thousand और बच क्या गया बेटा one hundred three तो इस ठंक से हम लिखते हैं Indian place value system में किसी भी नंबर को अब अगर नंबर को words में दिया हुआ है और आपको नंबर को digits में लिखना है तो very simple फिर से वही ones, tens, hundred, comma, thousand, ten thousand, lakhs, ten lakhs, करोड, and ten करोड अब नंबर को पढ़िए 30 करोड यानि करोड वाली family में 30 आना है मैंने 30 लिख दिया, comma, डाला, lakhs, कितने lakhs हैं? 17 lakhs, तो lakhs वाली family में मैंने 17 लिख दिया, comma, eight thousand यहाँ बच्चे गडबड़ी करते हैं, वो eight को कई बार यहाँ लिख देते हैं, पर नहीं, मैंने बोला है, eight thousand तो eight को हम only eight, यानि zero eight लिखेंगे फिर आया nine hundred, यानि hundred के नीचे nine, and one तो tens place कुछ नहीं है, यहाँ one, तो यहाँ आ गया zero आईए एक और नंबर आपको बताती हूँ, one करोड, one lakh, one hundred, eleven same, ones, tens, hundred, comma, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, अब करोड तो मैंने लिखा आपने देखा one करोड, अगर मैं ten करोड ना भी लिखूं तो चलेगा, क्योंकि one करोड है तो मैंने ten करोड यहाँ लिखना ज़रूरी नहीं समझा, one करोड, करोड के निचे one, comma, one lakh similarly, जैसे मैंने आपको उपर बताया, one को हम लिखेंगे, zero one, यानि only one one hundred, आप देख रहे हैं, यहाँ thousand नहीं है तो बच्चे गलती ना करें, यहाँ पर one ना भर दे, thousand नहीं है तो दोनों में मैंने अपनी तरफ से भर दिया, zero one hundred, hundred के निचे one, eleven, eleven यह ऐसे है तो यह था Indian Place Value System, थैंक यू